आज हम सबसे पहले आपको एक ऐसा वीडियो दिखाना चाहते हैं जिसमें आपके लिए एक बहुत बड़ी सीख छुपी हुई है और यह वीडियो म्यांमार का है, जिस म्यांमार के बारे में थोड़ी देर पहले हम आपको बता रहे थे कि वहां पर अब लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार को हटाकर सैनिक शासन लगा दिया गया है। तो यह वीडियो आया है म्यांमार से और इस वीडियो में आप एक महिला को देख पाएंगे जो एरोबिक्स करते हुए वहां पर आपको दिखाई दे रही है। ये म्यांमार में एक फिजिकल एजुकेशन टीचर है और ये महिला हर रोज इसी जगह पर आकर एरोबिक्स करती है और यहीं से वो एक वीडियो भी बनाती है। जिस समय ये महिला हर रोज की तरह यहां एरोबिक्स कर रही थी, उसी दौरान म्यांमार की सेना की कुछ गाड़ियां उसके पीछे से जाती हुई दिखाई दी। असल में ये सारी गाड़ियां सेना की हैं और उस समय ये सब म्यांमार के राष्ट्रपति को हिरासत में लेने के लिए जा रही थी। और जब दुनिया को इसकी जानकारी मिली कि म्यांमार में ये सब कुछ हो गया है, वहां पर सरकार को हटाकर सैनिक शासन लगा दिया गया है, तो उसके बाद ये वीडियो चर्चा का विषय बन गया, क्योंकि म्यांमार से अब किसी भी तरह की कोई तस्वीरें नहीं आ रही हैं, रिपोर्टिंग वहां से नहीं हो रही है। ये देखिए, ये महिला इसी जगह पर आकर हर रोज एरोबिक्स करती थी और यहीं से वीडियो बनाती थी। लेकिन ये वीडियो जो अब आप देख रहे हैं, ये खास वीडियो बन गया क्योंकि पीछे से जो गाड़ियां जा रही हैं सेना की, ये असल में वहां के राष्ट्रपति को गिरफ्तार करने के लिए जा रही हैं और इसलिए ये वीडियो लैंडमार्क वीडियो बन गया और थोड़ी ही देर में ये पूरी दुनिया में वायरल हो गया, क्योंकि एक तरीके से लाइव तस्वीरें गलती से ही सही दुनिया ने देख ली म्यांमार की। लेकिन कुछ ही घंटों में इस वीडियो को लेकर एक फेक न्यूज भी तेजी से फैली और कहा जाने लगा कि यह वीडियो असल में नकली है, क्योंकि इस लड़की की जो परछाई है वो आधी ही नजर आ रही है, यानी पीछे जो आप देख रहे हैं तस्वीरें, ये हो सकता है कि ये मॉर्फ्ड हो, लेकिन ऐसा नहीं है और ये तस्वीर असली ही है। अब सोचिए कि फेक न्यूज की बीमारी भारत में तो है ही, लेकिन म्यांमार तक भी फेक न्यूज की बीमारी फैल गई है। इस फेक न्यूज के बाद इस वीडियो को देखने वाले लोगों की संख्या तेजी से बढ़ने लगी, यानी जब सही जानकारी के साथ ये वीडियो आया तब इसकी पहुंच बहुत सीमित लोगों तक थी, लेकिन जब इसमें फेक न्यूज की मिलावट हुई तो इसे देखने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ती चली गई और नौबत यह आ गई कि इस महिला को खुद सामने आकर यह सफाई देनी पड़ी कि यह वीडियो फेक नहीं है। और इस महिला ने बाकायदा आकर अपने सोशल मीडिया पर अकाउंट पर इसने अपने पुराने वीडियोस भी डाले और कहा कि मैं हर रोज इसी जगह पर आकर एरोबिक्स करती हूं और ये वो उनके पुराने वीडियोस हैं जो आप देख रहे हैं, जो वो हर रोज वो पोस्ट करती हैं। तो उन्होंने इन पुराने वीडियोस को पोस्ट किया ये बताने के लिए कि मेरा नया ताज़ा जो वीडियो है ये असली है। लेकिन इन पुराने वीडियोस में आप देख सकते हैं सड़क बिल्कुल खाली है, क्योंकि तब वहां लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार का शासन था। और जो नया वीडियो आया है अब नया वीडियो देखिए, इसी जगह से जो आया है। इस वीडियो में आप देखेंगे पीछे सेना खड़ी हुई है और ये सेना की गाड़ियां पीछे से निकल रही हैं। जैसे भारत में हर एक खबर को लेकर फेक न्यूज फैलाई जाती है, ठीक वैसे ही म्यांमार का यह वीडियो भी फेक न्यूज की बीमारी का शिकार हो गया। इसलिए आज सबसे पहले आपको हमने यही वीडियो दिखाया, लेकिन फिर बता दें कि यह फेक न्यूज का आरोप जरूर लगा था, लेकिन यह वीडियो सच्चा है।
Tidak perbaiki diri pandai Jangan senang dulu Semua tinggal tunggu waktu Eh ada yang manis Tapi itu bukan susu Baru haus kuliah Datang sekolah dia jagoan Maaf jodang Sorry jodang Ampun bang jago. Ampun bang jago.
तो आप कह सकते हैं कि म्यांमार में इस समय लोकतंत्र की जो विजिबिलिटी है वो बिल्कुल शून्य हो गई है। लोकतंत्र वहां दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा और स्थितियां बेहद नाजुक हो गई हैं। वहां से किसी भी तरह की कोई खबर मीडिया के जरिए भी नहीं आ रही है। वहां ज्यादातर चैनल्स को बंद कर दिया गया है। जो रिपोर्टर्स हैं उन्हें रिपोर्टिंग करने की इजाजत नहीं दी जा रही है और कुछ अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ चैनल्स के जरिए हमें थोड़ी-थोड़े कुछ वीडियोस मिले हैं जो इस समय हम आपको दिखा रहे हैं। भारत समेत कई देशों को जब ये लग रहा था कि म्यांमार में लोकतंत्र का भविष्य बहुत उज्जवल है, ऐसे समय में लोकतांत्रिक मूल्यों का पतन ये बताता है कि अब भी म्यांमार के डीएनए में लोकतंत्र की कमी काफी ज्यादा है। आज हम आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि शुक्र मनाइए आप म्यांमार में नहीं रहते, आप भारत में रहते हैं जहां संवैधानिक व्यवस्था दुनिया के लिए एक आदर्श है। इसलिए आज आपको म्यांमार के राजनीतिक संकट से यह भी समझना चाहिए कि किसी भी देश के लिए लोकतंत्र का महत्व कितना बड़ा होता है और इसे समझने के लिए पहले आपको म्यांमार की ताजा स्थिति को समझना होगा। और यह संकट हम आपको सिर्फ पांच पॉइंट्स में आसान भाषा में बताएंगे कि म्यांमार में हुआ क्या है। म्यांमार हमारा पड़ोसी देश है, हमारी बड़ी सीमा म्यांमार से मिलती है। अब देखिए, पहली बात, म्यांमार में तख्तापलट से सिर्फ दो महीने पहले ही वहां पर आम चुनाव हुए थे और इन चुनावों में आंग सान सू की National League for Democracy party को चार सौ अट्ठानवे में से तीन सौ छियानवे सीटें मिली थी और वो दूसरी बार अपनी सरकार बनाने में कामयाब हुई थी। लेकिन दो ही महीनों में उनकी सत्ता उनसे छीन ली गई और उन्हें हिरासत में ले लिया गया। दूसरी बात, आंग सान सू ची चुनाव तो जीत गई, लेकिन वहां की सेना ने इन चुनावों में धांधली के आरोप लगाने शुरू कर दिए। यानी सेना का आरोप यह है कि जो चुनाव करवाए गए हैं वो गलत तरीके से करवाए गए हैं और उनमें धांधली हुई है।
तब यह भी कहा गया कि म्यांमार के चुनाव आयोग ने ऑन्ग सान सूची को जिताने में मदद की है। सेना के आरोपों के बाद से ही वहाँ टकराव की स्थितियाँ बनने लगी थीं और इस दौरान वहाँ रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर जो नरम रुख दिखाया गया, उसका भी विरोध हुआ। तीसरी बात, चुनाव के नतीजे आने के बाद से ही सेना ने विरोध करना शुरू कर दिया था और इसी टकराव के बीच म्यांमार में तख्तापलट हो गया और वहाँ के राष्ट्रपति और स्टेट काउंसलर सूची को हिरासत में ले लिया गया है। चौथी बड़ी बात यह है कि म्यांमार में 2011 में लोकतंत्र की बहाली हुई थी। इससे पहले वहाँ 50 साल तक ऐसे ही सेना का शासन था और एक बार फिर से वहाँ की सत्ता पर सेना ने कब्जा कर लिया है। और आखिरी पॉइंट यह है कि म्यांमार में एक साल के लिए अब आपातकाल यानी इमरजेंसी लगा दी गई है और इसके तहत वहाँ की सेना ने देश की सत्ता को अपने नियंत्रण में ले लिया है। यानी अगले एक साल तक म्यांमार की सत्ता commander in chief of defence services general Min Aung Hlaing के पास रहेगी। यानी वहाँ के जो सेना के प्रमुख हैं, वो सत्ता अब चलाएँगे और जो चुनी हुई सरकार है, जिसे लोगों ने चुना था, उसे बर्खास्त कर दिया गया है। म्यांमार में इस समय हालात काफ़ी तनावपूर्ण हैं और वहाँ संसद जाने वाले रास्ते पर सेना ने अपने टैंकों की तैनाती कर दी है। इसके अलावा वहाँ एक सरकारी टेलीविज़न और रेडियो ने भी अब काम करना बंद कर दिया है और कई प्रांतों में टेलीफोन और इंटरनेट की सेवाएँ भी बंद कर दी गई हैं, ठप कर दी गई हैं। आप किसी को फ़ोन नहीं कर सकते, आप इंटरनेट पर इंटरनेट का इस्तेमाल नहीं कर सकते, सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते और अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट्स भी वहाँ पर बंद कर दी गई हैं। यानी इस समय म्यांमार पूरी दुनिया से हर प्रकार से कट चुका है। और ये जो तस्वीरें हैं, ये आज हम आपको ताजा तस्वीरें म्यांमार की दिखा रहे हैं। म्यांमार में हुए सैन्य तख्तापलट का ज्यादातर देशों ने पूरी दुनिया में विरोध किया है और भारत ने भी इस तख्तापलट का विरोध किया है। भारत के अलावा यूरोपियन यूनियन, ब्रिटेन, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया समेत कई देशों ने हिरासत में लिए गए नेताओं को तुरंत रिहा करने की मांग की है और अमेरिका ने बहुत कड़े कदम उठाने के संकेत दिए हैं। अमेरिका भी काफी नाराज है। लेकिन यहाँ एक समझने वाली बात यह है कि इस पूरे मामले पर चीन की प्रतिक्रिया पूरी दुनिया से बिल्कुल अलग है। पूरी दुनिया तो आलोचना कर रही है और कह रही है कि लोकतंत्र की बहाली होनी चाहिए, लेकिन चीन ने इस पूरे मामले पर सिर्फ इतना कहा है कि वो इस मामले में अभी और जानकारियाँ इकट्ठा कर रहा है और इसी वजह से अब चीन की भूमिका को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं और कहा जा रहा है कि म्यांमार में जो कुछ हुआ उसके पीछे चीन की साजिश भी हो सकती है। यानी म्यांमार की जो सेना है जिसने तख्ता पलट किया है, हो सकता है वो चीन के साथ मिली हुई हो। इस पर हमने आज हमने भी काफी रिसर्च किया जो चीन को लेकर कुछ संदेह पैदा करता है। म्यांमार में सबसे ज्यादा निवेश करने वाले देश जो हैं वो चीन ही है।
और चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत चीन ने म्यांमार में 38 प्रोजेक्ट्स का प्रस्ताव रखा है, जिनमें से 29 प्रोजेक्ट्स को मंजूरी भी मिल चुकी है। यानी चीन वो देश है जिसने म्यांमार में सबसे ज्यादा पैसा निवेश किया है। म्यांमार के पावर सेक्टर में चीन का कुल निवेश सत्तावन परसेंट के आसपास है। ऑयल, गैस और खनन के क्षेत्र में चीन का निवेश 18 परसेंट है और इसके अलावा चीन म्यांमार के एक मेगा सिटी प्रोजेक्ट पर भी काम कर रहा है, जिस पर उसका खर्च लगभग 11,000 करोड़ रुपए होगा। अब आप समझ सकते हैं कि म्यांमार में हुए तख्तापलट के पीछे चीन की भूमिका को लेकर पूरी दुनिया उस पर संदेह क्यों कर रही है। यह भी कहा जा रहा है कि इस तख्तापलट के पीछे एक मकसद यह भी हो सकता है कि चीन को छोड़कर म्यांमार के दूसरे सहयोगी देशों को किनारे किया जा सके और इसका पूरा फायदा चीन को हो। और इन देशों में भारत भी काफी अहम देश माना जाता है, क्योंकि हमारे चार राज्यों की सीमाएँ म्यांमार से मिलती हैं। म्यांमार भारत का एक प्रमुख पड़ोसी देश है और वहां की राजनीतिक स्थिरता का असर दोनों देशों के संबंधों पर और सीमावर्ती इलाकों की शांति पर पड़ सकता है। यही नहीं, म्यांमार की सीमा जिन पाँच देशों से लगी हुई है उनमें चीन प्रमुख है। इसलिए भी भारत के लिए म्यांमार की सरकार ज्यादा अहम हो जाती है। भारत के चार राज्यों की सीमाएँ म्यांमार से लगती हैं और ये जो सीमा है ये लगभग डेढ़ हजार किलोमीटर लंबी है। यानी भारत और म्यांमार की सीमा लगभग डेढ़ हजार मीटर लंबी है। इसलिए भारत के लिए ये और भी ज्यादा चिंता की बात है जो कुछ म्यांमार में हो रहा है उसे लेकर। म्यांमार कहां पर है यहां आप देख सकते हैं और ये भारतीय राज्य हैं जिनसे म्यांमार की सीमा लगती है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। इनमें अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से भी लगती है, जिसकी वजह से म्यांमार भारत के लिए काफी अहम है। यहां एक और समझने वाली बात यह है कि चीन और म्यांमार की सेनाओं के बीच संबंध काफी अच्छे माने जाते हैं। ऐसे में म्यांमार की सेना का शासन आने से भारत की चिंताएँ और बढ़ सकती हैं। अगर देशों की बात करें तो इसी नक्शे के जरिए मैं आपको यह भी बता देता हूँ कि म्यांमार के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं। देखिए, म्यांमार के उत्तर में चीन है, म्यांमार भारत का पड़ोसी देश है, दूसरा जो म्यांमार का पड़ोसी देश है वो भारत है चीन के अलावा। बांग्लादेश की सीमाएँ भी म्यांमार से मिलती हैं, लाओस पूर्व में म्यांमार के साथ मिलता है और थाईलैंड दक्षिण में सीमाएँ थाईलैंड की म्यांमार के साथ मिलती हैं। अब यहाँ यह समझिए कि इन परिस्थितियों में भारत के लिए जरूरी बातें क्या हैं। हम किसी भी हालत में म्यांमार से बातचीत हमें रोकनी इस समय नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि म्यांमार के साथ अब बातचीत बंद कर देनी चाहिए क्योंकि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और अगर ऐसा देश हमारे पड़ोस में है जिसमें लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार को बर्खास्त कर दिया गया है तो हमें उसका बहिष्कार कर देना चाहिए। लेकिन हमारा मानना यह है कि डिप्लोमेसी का पहला रूल यह है कि बातचीत रुकनी नहीं चाहिए और हो सकता है कि इसके लिए भारत की आलोचना भी हो कि वो ऐसे देश से रिश्तों को महत्व दे रहा है जहां सैनिक तानाशाही है। लेकिन भारत को इस पक्ष को किनारे रखकर म्यांमार के साथ राजनीतिक रिश्ते बनाए रखने चाहिए, क्योंकि अगर लोकतंत्र कमजोर होने के नाम पर पश्चिमी देश म्यांमार पर प्रतिबंध लगा देते हैं, सैंक्शंस अगर लगा देते हैं, तो म्यांमार चीन के साथ बहुत आसानी से समझौता कर लेगा। आप कह सकते हैं कि वो चीन की गोद में जाकर बैठ जाएगा, जो भारत के लिए शायद अच्छी स्थिति ना हो, क्योंकि म्यांमार ने आतंक के खिलाफ लड़ाई में हमेशा भारत का साथ दिया है और जब भारत ने म्यांमार में उग्रवादी संगठनों पर कार्रवाई की थी तो भारत के साथ एक अच्छे दोस्त की तरह म्यांमार खड़ा रहा था। आपको याद होगा, भारत की सेना ने म्यांमार में घुसकर हॉट परस्यूट भी किया था। आप में से शायद बहुत कम लोगों को पता होगा कि जब 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ, तब बर्मा पर भी ब्रिटिश शासन की पकड़ कमजोर होने लगी थी। तो हमारे देश में बहुत सारे लोग म्यांमार को आज भी बर्मा के नाम से ही जानते होंगे। तो आप ये भी समझ लीजिए कि ये म्यांमार बर्मा ही है। म्यांमार को तब बर्मा कहा जाता था और भारत को आजादी मिलने के सिर्फ 142 दिन के बाद 4 जनवरी 1948 को अंग्रेजों ने बर्मा को भी आजाद कर दिया था। तब बर्मा के लोगों को यह आजादी कैसे मिली थी, आज आपको यह भी बताते हैं। इससे आप बर्मा के साथ जो हमारे संबंध है उन्हें समझ पाएंगे। वर्ष 1824 से 1885 के बीच हुए तीन युद्धों के बाद बर्मा पर अंग्रेजों का कब्जा हुआ था और 1886 में अंग्रेजों ने बर्मा को भारत का एक प्रांत घोषित कर दिया था। तो जिसे आप अखंड भारत की तरह देखते हैं, उस समय अंग्रेजों ने बर्मा को भारत का ही एक प्रांत घोषित कर दिया था। हालांकि पहले विश्व युद्ध के बाद 1920 में वहां ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह शुरू हो गया और उस समय भारत में भी स्वतंत्रता के लिए आंदोलन चल रहे थे। बर्मा को आजादी दिलाने के लिए वहां के एक छात्र नेता ओंग सान ने एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई और ओंग सान सूची उन्हीं की बेटी हैं। भारत की तरह बर्मा में भी आजादी के लिए कई आंदोलन हुए, लेकिन जिस तरह दूसरे विश्व युद्ध ने भारत की आजादी का रास्ता तैयार किया था, ठीक वैसा ही बर्मा में भी हो रहा था, क्योंकि दूसरे वर्ल्ड वॉर के बाद अंग्रेजों की ताकत बहुत कम रह गई थी, इसलिए भारत और बर्मा दोनों देशों को इसका फायदा मिला और 15 अगस्त 1947 को पहले भारत आजाद हुआ और फिर 4 जनवरी 1948 को बर्मा को भी आजादी मिल गई। अब आप कह सकते हैं कि तब अंग्रेजों ने इन दोनों देशों को आजाद करने का मन बना लिया था और इसकी बड़ी वजह थी यहां के खजानों का खाली हो जाना, अंग्रेजों के खजाने का खाली हो जाना और लगातार उनके खिलाफ होने वाले आंदोलन।
ओंग सान सूची के पिता और बर्मा की स्वतंत्रता के नायक ओंग सान के नेतृत्व में ही बर्मा के संविधान की रचना हुई, लेकिन यह काम पूरा होता उससे पहले ही विपक्ष के एक नेता के उकसावे पर ओंग सान और उनकी कैबिनेट के कई सदस्यों की गोली मारकर हत्या कर दी गई। तो म्यांमार सिर्फ भारत का पड़ोसी देश नहीं, बल्कि दोनों देशों ने आजादी का संघर्ष, अत्याचार और अन्याय एक साथ सहा है और देखा है। हालाँकि आजादी के बाद भारत लोकतंत्र के रास्ते पर चल पड़ा, लेकिन म्यांमार में लोकतंत्र की जड़ें कभी भी मजबूत नहीं हुई। और ऐसा क्यों हुआ, अब आप ये समझिए। 1948 में म्यांमार ब्रिटिश शासन से आजाद तो हो गया, लेकिन 14 वर्षों के बाद ही वहाँ पर सेना ने सत्ता पर कब्जा कर लिया और इस शासन को मिलिट्री जनता कहा गया, जुंटा कहते हैं वैसे वहाँ पर, मिलिट्री जुंटा कहा गया और ये 50 वर्षों तक रहा। असल में जुंटा उस सरकार को कहते हैं जो किसी देश में चुनाव के जरिए नहीं बल्कि ताकत के बल पर बनाई जाती है। अगर यह काम सेना करती है तो इसे मिलिट्री जुंटा कहते हैं। हालाँकि सेना के शासन के दौरान 1988 में म्यांमार में लोकतंत्र के समर्थन में प्रदर्शन भी हुए और उसी समय ओंग सैन सूची म्यांमार वापस लौट आई और अगले ही वर्ष उन्हें उनके घर में नजरबंद कर दिया गया था। फिर 1990 के चुनावों में सूची को बड़ी जीत मिली, लेकिन तब सेना ने उन्हें सत्ता सौंपने से इनकार कर दिया और 1991 में उन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर 2010 में जब फिर से चुनाव हुए तो म्यांमार की सेना के समर्थन वाली पार्टी को जीत मिली और तब ओंग सान सूची को रिहा कर दिया गया और वो 15 साल तक नजरबंद रही। 2012 में हुए एक उपचुनाव में मिली जीत के बाद सूची पहली बार वहाँ की संसद में पहुँची और 2015 में म्यांमार में पहली बार स्वतंत्र रूप से चुनाव हुए और इस चुनाव में सूची की पार्टी जीत गई। इसके बाद वो म्यांमार की स्टेट काउंसलर बनी। ये पद हमारे देश के प्रधानमंत्री के बराबर होता है। फिर 2020 के चुनाव में फिर से सूची की पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला, लेकिन वहाँ की सेना ने चुनाव में धांधली के आरोप लगाए, जिसे वहाँ के चुनाव आयोग ने खारिज कर दिया। और इसके बाद कल म्यांमार की सेना ने एक बार फिर वहाँ पर सैनिक शासन लगा दिया और सरकार को बर्खास्त कर दिया। म्यांमार देश को पहले बर्मा के नाम से जाना जाता था, लेकिन यह नाम उन्नीस सौ नवासी में बदलकर म्यांमार कर दिया गया। और इसी तरह म्यांमार के सबसे बड़े शहर रंगून का नाम भी बदलकर यंगून कर दिया गया। आपने रंगून का नाम तो जरूर सुना होगा, रंगून से हमारे बड़े पुराने रिश्ते रहे हैं। भारत के अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की कब्र इसी यंगून शहर में, यानी पुराने रंगून में है, जिन्हें भारत में अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ हुए विद्रोह के बाद बंदी बनाकर अंग्रेजों ने बर्मा भेज दिया था और यहीं पर, यानी बर्मा में ही उनकी मौत हुई थी। मौत से पहले बहादुर शाह जफर ने कुछ पंक्तियाँ लिखी थी वहीं बर्मा में, और ये पंक्तियाँ कुछ इस तरह थीं। उन्होंने लिखा था, कितना बदनसीब है जफर दफन के लिए, दो गज जमीन भी ना मिली कुएँ यार में।
और बहादुर शाह जफर की जो कब्र है वो आज भी रंगून में है। अब आप संक्षेप में समझिए कि म्यांमार की स्टेट काउंसिलर ऑंग सान सूची का अब क्या होगा, क्योंकि आप में से ज्यादा, ज्यादातर लोग म्यांमार का जो चेहरा है उसे सूची के चेहरे को ही मानते हैं। आप सारे दुनिया में सूची को लोग पहचानते हैं और उसी को म्यांमार का चेहरा माना जाता है। म्यांमार में सैन्य शासन की शुरुआत को ऑंग सान सूची के राजनीतिक करियर का अंत भी माना जा सकता है और इसकी तीन बड़ी वजहें हैं। सूची की उम्र इस समय पिछहत्तर साल है। उनके स्वास्थ्य को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं और वो बहुत स्वस्थ नहीं है। और म्यांमार की सेना अब सूची पर बिल्कुल भरोसा नहीं करती और इस समय म्यांमार की सेना के जनरल वहां के शासन पर अपना पूरा नियंत्रण स्थापित कर चुके हैं और सूची को कम से कम एक साल का इंतजार तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अभी इमरजेंसी एक साल के लिए लगाई गई है और इसलिए अब यह कहा जा रहा है कि सूची के लिए अब वापसी करना बड़ा मुश्किल होगा। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑंग सान सूची के पिता की हत्या कर दी गई थी और 1960 के दशक में सूची ने भारत में ही अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है, यानी वो भारत में ही उन्होंने पढ़ाई की है, भारत के स्कूलों से ही पढ़ी है और आगे की पढ़ाई के लिए वो ऑक्सफोर्ड चली गई थी। वर्ष 1988 में अपने पिता का सपना पूरा करने के लिए वो वापस म्यांमार आई और उनके पिता ने एक स्वतंत्र और लोकतांत्रिक देश का सपना देखा था। वहां पर उन्हें राष्ट्रपिता की तरह सम्मान दिया जाता है। जैसे हमारे देश में महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता माना जाता है, म्यांमार में उन्हें राष्ट्रपिता माना जाता है, सूची के पिता को। अब शुक्र मनाइए कि आप भारत में रहते हैं और लोकतंत्र के नाम पर आपको क्या-क्या करने की आजादी है, आप यहां पर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको जो समझना होगा वो ये कि भारत में इसको लेकर क्यों चिंता होनी चाहिए और आज हमने सबसे पहले आपको यह विश्लेषण क्यों दिखाया, यह आपको समझना होगा। हम आपको यह बता चुके हैं कि दिल्ली से इस देश की दूरी सिर्फ 2300 किलोमीटर है और हमारे चार राज्य ऐसे हैं जो म्यांमार से मिलते हैं। म्यांमार की सेना है वो चीन के बहुत करीबी मानी जाती है और अब वहां सैन्य शासन आ जाने के बाद से चीन के साथ उनकी नजदीकियां और ज्यादा बढ़ सकती हैं और ऐसे में चीन का हस्तक्षेप हमारे एक पड़ोसी देश में और ज्यादा बढ़ जाएगा, जो कि भारत के लिए बहुत खतरनाक है। लेकिन भारत और म्यांमार के संबंध अब तक काफी अच्छे रहे हैं और आपको याद होगा पिछले साल म्यांमार ने 22 उग्रवादियों को, जिनकी भारत की सुरक्षा एजेंसियों को तलाश थी, म्यांमार ने उन्हें हमें सौंप दिया था। ये उनकी तरफ से एक बहुत अच्छा बड़ा गुडविल जेस्चर था। इसके अलावा म्यांमार में घुसकर हमारी सेनाओं ने कुछ समय पहले एक सर्जिकल स्ट्राइक भी की थी, जब कुछ आतंकवादियों को हमने म्यांमार की सीमा में सीमा में घुसकर वहां पर मार डाला था।
और अभी हाल ही में भारत ने म्यांमार को 30 मिलियन डोज कोरोना वैक्सीन की भी दी है, ताकि वो अपने देश के लोगों को कोरोना वायरस के लिए ये वैक्सीन लगा सके। और आपस में चाहे व्यापार की बात हो, चाहे एक दूसरे को मदद देने की बात हो, भारत और म्यांमार के संबंध काफी अच्छे वहां पर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी म्यांमार जा चुके हैं और दोनों देशों के बीच अच्छे संबंधों की बात कर चुके हैं। ऐसे समय में वहां पर वहां की सेना का शासन आना भारत के लिए एक चिंता की बात है। हालांकि भारत को इस सरकार के साथ भी बातचीत जारी रखनी होगी, क्योंकि अगर भारत चीन को रोकना चाहता है तो हमें भी इस सरकार को यानी सैन्य सरकार को इसके साथ अपना एंगेजमेंट बढ़ाना पड़ेगा।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.